हाई दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल स्कॉलर्स एक्सिस में पैस दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं संबाव त्रिफुच एक्विलेटरल ट्रेंगल के वारे में बात करने वाले हैं यह बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है आज का एक्जाम की भीव से यद संबाव के लिए लेके आए हैं इस से एक प्रॉबलम जरूर्ट पूछा जाता है आज का टॉपिक बहुत है दोस्तों वीडियो को लाज तक देखिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा और तो से इयर विडियो कीजिएगा आई एंग टॉपिक को चलते हैं संबाव तर्भुज क्या होता है जैसा की नाम से है संबाव संबाव समतलब बरबर अगर हमारे पास कोई तर्भुज ऐसा है हमारे पास कोई त्रिभुज ऐसा है जिसकी सभी भुजाएं बराबर हैं तो वो संभाव त्रिभुज कहलाता है ABC अगर कोई त्रिभुज है जिसकी भुजाएं AB, BC और CA तीनों equal है means AB equal BC equal CA अगर तीनों भुजाएं बराबर हैं तो ये त्रिभुज आपका क्या कहलाता है संभाव त्रिभुज कहलाता है इस तरह का त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएं बराबर होती हैं संभाव त्रिभुज कहलाता है और संभाहुतर मुझकी एक खास्य अतावर होती है इसके सभी कोड इक्वल होते हैं बरावर होते हैं कोड A, बरावर कोड B, बरावर कोड C और प्रतेक कोड हमेशा रखिएगा प्यारे दोस्तों साथ हंस होता है कोड A, कोड B, कोड C तीनों ही कोड़ जो होते हैं साथ हंस होते हैं ये point हमेशा है रखिएगा प्यारे दोस्तों इसकी सभी भुज़ें बरावर होती हैं और सभी कोड़ बरावर वहाँ प्रते कोड़ साथ हंस का होता है इस तरह इसको हम संभाव त्रिभुच कहते हैं आये संभाव त्रिभुच का हम परिमाप और छेथफल सीख लेते हैं क्या होता है हमेशा रखिएगा प्यारे दोस्तों इसका जो परिमाप होता है परिमाप इसका जो परिमाप या पेरिमीटर जो होता है तीन बुड़े भुजा क्योंकि तीनों भुजाएं बराबर होती है इसलिए तीन बुड़े भुजा कह सकते हैं अगर हम इसकी भुजा को A माल लेते हैं तो 3A इसका परिमाब जो होता है क्या होता है प्यारे दोस्तों 3A इसकी सभी भुजाएं बराबर है इसको हम A माल लेते तो इसका परिमाप जो हो जाएगा, क्या हो जाएगा प्यारे दोस्तों, 3A हो जाता है, और इसका जो छेदफल होता है, इसका जो छेदफल होता है, संभा उत्रहुच का, संभा उत्रहुच का छेदफल जो होता है, root 3 upon 4 into A square root 3 upon 4 into A square होता है भुजा की घाट तो या A square होता है root 3 upon 4 into A square होता है इस तरह ये परिमाप और छेथफल हो गया जब भी सम्भावत्रिवुच आपके सामने दिया गया हूँ उसका परिमाप पुछा जाएगा तो 3 into A लगाएंगे formula और अगर छेथफल निकालने के लिए पुछेगा तो root 3 upon 4 into A square formula लगाते हैं आएए इसी में हम सम्भावत्रिवुच की उचाई निकाल लेते हैं सम्भावत्रिवुच की उचाई क्या होती है अगर हमारे पास एक सम्भावत्रिवुच है उसके एक सीर्ण से उसकी सम्भुग भुजा पर लम डाल देते हैं तो वह उसकी उचाई कहलाने लगती है means AD, AD H माल लेते हैं H है AD तो AD बराबर याद रखना formula दोस्तों AD जो की सम्भावत्रिवुच की उचाई है इसका जो formula होता है याद रखिएगा formula इसका अक्सर इस related question पूछे जाते हैं आप इस formula को लगा कि direct आप उचाई सम्भावत्रिवुच की उचाई निकाल सकते हैं root 3 upon 2 into A होता है इसकी जो उचाई होती है root 3 upon 2 into A होता है इस तरह परिमाब 3 into A होता है छेत फ़ल जो होता है root 3 upon 4 into A square होता है और इसकी उचाई जो होती है root 3 upon 2 into A होता है आए सम्भावत्रिवुच के अन्ता पृत्रिवुच की तिर्जा की उपर चर्चा कर लेते हैं माल लेते हैं हमारे पास कोई सम्भावत्रिवुच ABC है ABC इसका अन्ता पृत्रिवुच किसे कहते हैं ऐसा पृत्रिवुच की तिनो भुजाओं को अन्ता असपर्स करता हुआ कीचा जाए वो सम्भावत्रिवुच का क्या होता है अन्ता पृत्रिवुच होता है तो प्यारे दोस्तों इसकी जो त्रिज्या होती है माल लेते हैं इसमाल आर है और याद रखेएगा संभावत्रिभुच्ट के अंताव रित की तरिज्जा इसमाल र वराबर होती है हमेशा चाहिएब रखेगा प्यारे दोस्तों A upon 2 root 3 होती है हमेशा चाहिएब रखेएगा इस point को प्यारे दोस्तों जब भी कोई हमाई पास संभाव त्रिभुच दिया रहेगा उसके अंता बृत की त्रिज्जा इसमाल R पुछेगा तो R इक्वल A upon 2 root 3 होती है आईए बाई बृत या परिबृत की त्रिज्जा की बात कर देते हैं परिबृत परिबृत ऐसा बृत जो संभाव त्रिभुच के बाहर मिंस इसके तीनों सीर्षों को असपर्स करता हुआ अगर खीचा जाता है तो वो संभावतिर्भुच का परिवृत कहलाता है और प्यारे दोस्तों संभावतिर्भुच के परिवृत की जो त्रिज्जा होती है माल लेते हैं वो क्या है? कैपिटल आर है संभाव त्रिभुच की जो परिवित की जो त्रिज्जा है माल लेते हैं capital R है तो capital R equal याद रखेगा प्यारे दोस्तों क्या होता है संभाव त्रिभुच की परिवित की जो त्रिज्जा होती है capital R और capital R equal A upon root 3 होता है A upon root 3 होता है a upon root 3 होता है आए अगर हमें कभी-कभी पुछता है दोनों त्रिभुजों की त्रिजाओं का अनपात क्या होगा अगर हमें इसका अनपात पुछा जाए आपके पास क्या आएगा वन अपान टुछा जाएगा वन अपान टू आजाएगा इंप्लाइज हमेशा अवर्टियेगा और रेशियो कैटल और जो होगा वन रेशियो टू इस तरह अन्तावरित और परिवरित की त्रिज्याओं का जो अनपात होता है एक अनपाते दो होता है आईए संभाव त्रिभुच से रिलेटेड एक बेरी मोश्ट इंपोर्टेंट पढ़ते हैं आपके सामें लिखा हुआ है एक संभाव त्रिभुच के अन्ता भाग में इस्थित किसी बिन उसे त्रिभुच की भुजाओं पर डाले गए लंबों की मापे कमसा P1, P2 और P3 है तब तब त्रिभुच की प्रते भुजा होगी क्या होगी कह रहा है हमारे पास एक संभाव त्रिभुच है हमारे पास एक संभाव त्रिभुच A, B, C है A, B, C है इसके किसी बिन उसे इसके अंदर अंता भाग मिन्स अंदर किसी बिन उसे माल लेते हैं बिन आपका क्या है P इस दिंदु P से इन भुजाओं पर लंब डाला गया है माल लेते हैं यह PD है यह PE है और यह क्या है PF है यह लंब डाले गए है जिनकी मापे करमसा दी गई है P1, P2, P3 दी गई है तब हमसे पूछ रहा है कि इस त्रभुज की भुजाओं की प्रते भुजाओं की माप क्या है तो प्रते भुजा ए होगी तो इसका आसान सा फार्मूला होता है उस फार्मूले को आप याद रखिएगा और इससे रिलेटेड बहुत ही इंपोर्टेंट पॉइंट है इससे रिलेटेड अगर प्रादम आएगी तो वह फार्मूला अपलाई करके आप डारेक इसकी भ रूट 3 जितने हमारे पास लंब होगे उनको एड कर देंगे P1 प्लस P2 प्लस P3 तो हमेशा रखिएगा संभाहुतर भुज की प्रते भुजा जो होगी एक्वल 2 अपां रूट 3 इंटू P1 प्लस P2 प्लस P3 लंबों की माप को जोड़कर 2 अपां मनलब 2 अपां रूट 3 से म हो जाएगी प्रते भुजा हो जाती है तो है ना असान क्वश्चन इतना बड़ा है इसका सलूशन इतना सा छोटा सा है इसको आप प्रूब भी कर सकते हैं आए इसी पॉइंट से रिलेटेड एक प्राब्लम की बात करते हैं प्राब्लम आपके सामने लिखा है एक संभाव प्राब्लम देश का परिमाब क्या होगा हमें परिमाब निकालना है परिमाब निकालने से पहले हमें trains की भुझा बता होना चाहिए दिधानासा जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले इसका फार्मुला बताएगा अगर कोई संभावुत्र भुजे इसके अंदर किसी बिंद से तीनों भुजाओं पर लंब डाला जाएगा तो उस प्रतेग भुजा संभावुत्र भुज की जो भुजा होगी रूट 2 अपार रूट 3 इन्ट इसको हम साल्व कर लेते हैं 2 अपार रूट 3 इन्टू इसको ऐड़ करते हैं 5 2 7 8 8 रूट 3 हो जाएगा रूट 3 से रूट 3 कैंसिल हो जाएगा इस तरह ए जो होगा वह आपका कित्ता होगा 16 सेंटीमीटर इस तरह संभावुत्र हुज के हमें भुजा प्राप्थ हो गई आ प्रापर 3 इन्टू 16 अब इसको हम मल्टिप्लाइग कर देंगे कित्ता आजाएगा प्यारे दो तो सोलत यहां 48 होता है 48 सेंटीमीटर इस तरह संभावुत्रिभुच का जो परिमाप होगा वह 48 सेंटीमीटर होगा आये नेक्ट कोश्चन की बात करते हैं कोश्चन है एक संभावुत्रिभुच का छेटफल एक संभावुत्रिभुच का छेटफल 36 रूट 3 सेंटीमीटर स्कॉयर है तो उसकी भुजा वा उंचाई हमें निकालना है जैसा कि हमें छेटफल दिया गया है छेटफल एक कोल हमे A sqjr hota hai, huja kia dhu ho ta hai 36 root 3 इस थरह हमす sharawat 2 36 root 3 into 4 upon root 3 हो जाएगा root 3 cancel हो जाएगा इस तरह हमाई पास क्या आ gew relaxed 36 36 into 4 हो गया A, A equal इदर जाएगा square root निकाल लेते हैं 6 into 2 हो जाएगा means 12 cm 12 cm हो जाएगा इस तरह जो संभाव उत्रभुज हमें प्राप्ट हुआ उसकी भुजा जो होगी A A जो होगी वो क्या होगी 12 cm हो जाएगी इसकी ये भुजा हो गई और अब हमें क्या निकालना है उचाई उचाई H निकालना है जैसा कि थोड़ी देर पहले आपको हमने बताया H बराबर किसी संभाव उत्रभुज की जो उचाई होती है रूट 3 अपान 2 इंटू A होती है तो रूट 3 अपान 2 इंटू A की वैलू आपने 12 निकाला इस तरह इसको हमसरल कर देते हैं 2 छेंग बारा होता है इस तरह H जो हो जाएगा 6 रूट 3 सेंटिमीटर इस तरह इसकी उचाई जो संभाव उत्रभुज है उसकी उचाई क्या हो जाएगी 6 रूट 3 सेंटिमीटर हो जाएगी आए दोस्तों Next question निबात करते हैं Question है 48 सेंटिमीटर की तार को मोड़ कर एक संभाव उत्रभुज बनाय जाता है तिर्भुज का छेटफं क्या होगा 48 सेंटिमीटर का हमारे पास तार है उसको मोड़ कर एक संभाव उत्रभुज बनाये गया यानि कि 48 जो है संभाव त्रभुच की लंबाई है और संभाव त्रभुच की लंबाई मतलब संभाव त्रभुच की जैसा कि हम देख रहे हैं मारे पास 48 cm का ताव है यानि कि ये संभाव त्रभुच का क्या है परिमाब अब परिमाव बराबर क्या होता है फ़हरे तोस्तों परिमाव परिमाव बराबर होता है 3A परिमाव में 48 दिया गया है तो 48 बराबर क्या हो जाएगा 3 1 in to a इसतरह A व्राबर बराबर मिन्स A बराबर 16 cm इस तरह संभाव त्रभुज की जो भुजा आएगी वो 16 cm आएगी अब हम इसका छेटफ़न निकाल देते हैं एक रूट 3 अपान 4 इन्टु भुजा की गार दो होती है रूट 3 अपान 4 इन्टु 16 इसको हम काट देंगे 4 चोग 16 सॉरी रूट 3 अपान 4 इन्टु 16 इन्टु 16 इन्टु 16 फोर सी से कट कर देंगे 4 चोग 16 16 चोग 64 64 रूट 3 सेंटीमीटर इसकोर इस तरह इसका जो छेटफ़न होगा तो यह था प्यारें दोस्तों आज का टापिक जल भी संभाव त्रफु से रिलेटेड अच्छे अच्छे सेलेक्टेड कोश्चन आपके सामने लेके आएंगे चैनल को आप देखते रहें और अगर वीडियो पसंद आया हूं तो प्लीज लाइक से और सब्स्राइब माई यूटूब चैनल मिलते हैं नेक्ट वीडियो में बाई बाई दोस्तों